हेलो गाइस, मेरा नाम है रिजवान और आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Blogging के बारे में। मैं आपको बता दूं, आज के टाइम में Blogging है यूथ के बीच नए करियर की फॉर्म में आया है और Blogging से लोग लाखों कमा रहे हैं महीने का। काफ़ी लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, बड़े-बड़े ब्लॉगर्स हैं जो महीने का लाखों कमा रहे हैं। और ये जो है पहले स्टार्टिंग में पार्ट टाइम किया जाता है और उसके बाद अगर आप Blogging सही से करते हैं तो ये आपका प्राइमरी करियर भी बन सकता है। यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस हैं जिनके अंदर Blogging के बारे में बता रखा है कि Blogging कैसे करते हैं, Blogging क्या है, या सारी चीज़ें बता रही हैं। पर जो नए ब्लॉगर्स हैं उनको समझ नहीं आता कि Blogging कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, Blogging में हमें क्या करना चाहिए, आ, Blogging के लिए आपको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, या Blogging कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, या Blogging कितनी सक्सेसफुल है। उसके अंदर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है उस यूट्यूब के वीडियोज़ के अंदर। बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियोज़ हैं, आपको लाखों हज़ारों वीडियो मिल जाएंगी Blogging के ऊपर। तो इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ Blogging से रिलेटेड कि आप Blogging कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, या Blogging से आप कितना कमा सकते हैं, Blogging को कैसे स्टार्ट किया जाए, Blogging आ, क्या होती है, या फिर Blogging कितनी सक्सेसफुल है आपके लिए, या Blogging के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा, कौन सी टिप्स होती हैं जिससे आप Blogging में सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो गाइस बात कर लेते हैं Blogging kya hai। मैं आपको बता दूं, Blogging करने से पहले सबसे पहले आपको ये समझना होगा Blogging kya hota hai, Blogging आप कैसे कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग होते हैं वो पहले ये समझ नहीं पाते Blogging kya hai, Blogging को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, एक Blogging का सिंपल जो मीनिंग होता है वो एक वेबसाइट बनाना होता है। वेबसाइट के अंदर आप कंटेंट पब्लिश करते हैं और वो लोगों तक पहुंचता है। तो एक पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन जो होती है किसी भी टॉपिक के ऊपर या किसी भी टॉपिक से रिलेटेड जो एक पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन होती है वो वेबसाइट पर आप पब्लिश करते हैं, वो लोगों तक पहुँचती है। तो Blogging का मतलब बस यही होता है कि आप सिंपल एक वेबसाइट बनाते हैं, उस पर आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है या जो भी पर्टिकुलर कंटेंट है वो डालते हैं, वो लोगों तक पहुंचता है। तो इसको Blogging कहते हैं। तो आप Blogging कर सकते हैं, वेबसाइट बना सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट बनानी आती है फ्री में तो आप वेबसाइट फ्री में बना सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट बनानी आती है या अगर आपको वेबसाइट बनानी नहीं आती है तो आप पैसे देकर जो एक्सपर्ट होते हैं, वेबसाइट बनाने वाले होते हैं, वेब डेवलपर्स होते हैं, उनको पैसे देकर आप वेबसाइट बनवा सकते हैं अपनी। तो ये दोनों आप, आपके पास ऑप्शन है। अगर आप वेबसाइट बनाना खुद भी सीख सकते हैं, इंटरनेट पर बहुत सारे आपको ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, इंटरनेट पर बहुत सारे आपको जो है ब्लॉग्स भी मिल जाएंगे जिनको पढ़कर आप अपनी वेबसाइट बना सकते हैं खुद में। और अगर आप पैसे देकर बनाना चाहते हैं, पैसे देकर भी बना सकते हैं। तो वेबसाइट बनाकर आप कंटेंट पब्लिश करते हैं और लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँचती है, बस यही Blogging होती है। तो गाइस बात कर लेते हैं Blogging के अंदर करियर कैसे बनाएं। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप Blogging सिर्फ पैसे के लिए करना चाहते हैं तो ये चीज़ आप जान लीजिए, आपको सक्सेस या तो बहुत ज़्यादा टाइम बाद मिलेगी या आपको सक्सेस मिलेगी नहीं, क्योंकि Blogging के अंदर सबसे पहले मेन चीज़ होती है कंटेंट। अगर आप कंटेंट पर फोकस करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिल सकती है। और मैं आपको बता दूं, Blogging एक बिज़नेस की तरह होती है। जैसे बिज़नेस के अंदर आपने देखा होगा लॉयल्टी, क्वालिटी या हेल्प जैसे चीज़ों का काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है, सेम वैसी ही चीज़ Blogging के अंदर होती है। अगर आप Blogging के अंदर कंटेंट पर फोकस करते हैं, क्वालिटी के ऊपर फोकस करते हैं कि आपका कंटेंट जो है अच्छा होना चाहिए, उसका क्वालिटी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए ताकि लोग उसको पढ़ के अच्छे से समझ सकें और वो यूज़फुल हो लोगों के लिए, तभी आपको सक्सेस मिल सकती है Blogging के अंदर।
Blogging जो होता है वो एक प्रोसेस पर डिपेंड करता है जो कि होता है C T M, C for content, T for traffic और एम फॉर मोनेटाइजेशन। इस प्रोसेस पर डिपेंड करता है Blogging. तो गाइस बात कर लेते हैं पहले स्टार्टिंग में सी टी एम का प्रोसेस जो होता है वो सी की, सी फॉर कॉन्टेंट की। मैं आपको बता दूं, जब भी कोई लोग होते हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो इंटरनेट पर सर्च करते हैं किसी सॉल्यूशन के लिए, क्वेश्चंस कोई भी कुछ भी इन्फॉर्मेशन सर्च करते हैं और वो इन्फॉर्मेशन आपके ब्लॉग पर मिलती है। वो आपको पर्सनली नहीं जानते, बस उनका काम होता है अपनी जो भी इन्फॉर्मेशन है या अपना जो भी सॉल्यूशन सर्च कर रहे हैं वो उनको मिल जाता है, बस उनका यही काम होता है। तो आप अपनी नॉलेज के बेस पर या आपको जो भी इंटरेस्ट है किसी भी टॉपिक के किसी फील्ड के अंदर, उसके बेस पर आप कंटेंट डाल सकते हैं अपने ब्लॉग पर। और वो ब्लॉग जो आपके है, आपका जो भी ब्लॉग है या आपका जो कंटेंट है वो काफ़ी यूज़फुल होना चाहिए लोगों के लिए। और ओवरऑल आपका जो ब्लॉग है वो काफ़ी यूज़फुल होना चाहिए लोगों के लिए और उसको जो क्वालिटी है काफ़ी बेस्ट होनी चाहिए, बेस्ट कंटेंट होना चाहिए आपकी ब्लॉग के ऊपर, तभी आपके जो है जो ट्रैफिक है, टी सी टी एम में प्रोसेस आता है टी फॉर ट्रैफिक, तभी आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा। मैं आपको बता दूं, अगर आपके वेबसाइट पे ब्लॉग जो है आपका कंटेंट है काफ़ी बेस्ट है, वो कॉपी कंटेंट नहीं है, आप ओरिजिनल कंटेंट डालते हैं और यूज़फुल है लोगों के लिए और लोग उसको पढ़ के काफ़ी अच्छा उनको लगता है कि हाँ उनको उनका जो सॉल्यूशन वो ढूंढ रहे थे, उनको इन्फॉर्मेशन जो ढूंढ रहे थे वो मिल गई है, तभी आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा टाइम इंतज़ार करना पड़ सकता है, थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको स्टार्टिंग में कि आपको आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आ रहा है नहीं आ रहा है। अगर आप अच्छा कंटेंट डेली डालते रहेंगे टाइम से, तब आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद आता है मोनेटाइजेशन, एम फोर मोनेटाइजेशन। जो सी टी एम मैंने आपको प्रोसेस बताया उसके अंदर पहले आ गया C for content, T for traffic और अब बारी आती है एम फोर मोनेटाइजेशन की। मैं आपको बता दूं कि जब आपके ये सी फोर कंटेंट और टी फोर ट्रैफिक का प्रोसेस पूरा हो जाता है, उसके बाद आती है मोनेटाइजेशन की बारी। मोनेटाइजेशन का सिंपल मीनिंग ये होता है कि आपकी जो वेबसाइट है, आपके जो ब्लॉग है, उसके ऊपर एड्स आना। आज के टाइम में जो बेस्ट एड प्रोवाइडर है, मैं आपको बता दूं, गूगल एडसेंस माना जाता है। गूगल एडसेंस बहुत काफ़ी सारे लोग हैं, बड़े-बड़े ब्लॉगर्स भी यूज़ करते हैं गूगल एडसेंस को अपनी वेबसाइट पे। और जो गूगल एडसेंस होता है वो आपकी वेबसाइट पे एड्स लगाता है, आपके जो ब्लॉग का टॉपिक है उसके बेस पे जो है एड्स आते हैं और उसके ही बेस पे आपको रेवेन्यू मिलता है। तो गूगल एडसेंस काफ़ी अच्छा है, मोनेटाइजेशन आप करके आप काफ़ी अच्छा अपना करियर बना सकते हैं Blogging के अंदर। अगर इन चीज़ों को आप फॉलो करते हैं तो Blogging में आपको सक्सेस मिल सकती है। और Blogging के अंदर आप एफिलिएट मार्केटिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, एफिलिएट मार्केटिंग जो होती है वो बड़े बड़ी जो ई कॉमर्स वेबसाइट है उनके ऊपर जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके जो आप एफिलिएट अकाउंट बनाते हैं उनके ऊपर ई कॉमर्स वेबसाइट पर और एफिलिएट आपको लिंक्स मिल जाते हैं उन प्रोडक्ट से। तो उन प्रोडक्ट्स को आप अपने ब्लॉग के थ्रू अगर सेल करवाते हैं तब आपको कुछ कमीशन मिलता है। तो ये एफिलिएट मार्केटिंग होती है, ये भी आप ब्लॉग में यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा करियर बना सकते हैं Blogging के अंदर। तो बस बात कर लेते हैं, बात है फाइंड योर निश। अगर आपने सोच लिया कि आप अपना करियर Blogging में बनाना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको एक चीज़ फाइंड करनी होगी कि आपके किस टॉपिक के अंदर, किस फील्ड के अंदर आपका इंटरेस्ट है और किस फील्ड की आपको नॉलेज है। तो अब सबसे पहले आप ये चीज़ चेक कर लीजिए आपके पास किस फील्ड की नॉलेज है या किस फील्ड के अंदर आपका इंटरेस्ट है, उसी बेस पर आप अपना ब्लॉग बना सकते हैं और कंटेंट डाल सकते हैं। जो आपको कंटेंट है वो इतना यूज़फुल होना चाहिए कि लोगों को पढ़ के लगे कि हाँ ये कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ये कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन है। लोगों को पढ़ के उनको जो भी वो सर्च करते हैं या जो भी इन्फॉर्मेशन ढूंढते हैं उनको मिल जानी चाहिए। तो यूज़फुल आपका कंटेंट होना चाहिए।
उसी अपने अपनी नॉलेज के बेस पर आप अपना ब्लॉग बना सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कुछ ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं, आ, तो आपको सजेस्ट कर देता हूँ जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं। सबसे पहले आता है फैशन, उसके बाद आता है टेक, और उसके बाद आता है ट्रैवलिंग, या आप एजुकेशन बेस पे भी बना सकते हैं, या प्रोडक्ट्स रिव्यू होते हैं, या ट्यूटोरियल्स होते हैं। जैसे कि अलग अलग ट्यूटोरियल्स भी होते हैं, किसी जो भी वेबसाइट है या कोई ऐप्स हैं या फिर कुछ भी किसी भी चीज़ का ट्यूटोरियल हो सकता है, उस पर भी आप बना सकते हैं, या फिर आप Blogging पे भी बना सकते हैं कि Blogging कैसे कर सकते हैं, इस पर भी आप कंटेंट बना सकते हैं। तो ये वो ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं आज के टाइम पे। अगर आपको इन टॉपिक्स पर नॉलेज है तो आप इन पर अपना कंटेंट बना सकते हैं और ब्लॉग पोस्ट कर सकते हैं। तो ये सारे टॉपिक्स हैं। तो अगर मैं आपको कुछ टिप्स बता देता हूँ कि आप Blogging में कैसे सक्सेस पा सकते हैं जल्दी से जल्दी। सबसे पहले आता है आ, अपना एक टारगेट सेट कीजिए। आप सबसे पहले अगर आप Blogging स्टार्ट कर रहे हैं तो उसमें आप, आप एक टारगेट अपना सेट कर लीजिए कि आपको एक वीक में कितनी पोस्ट डालनी है और उस टारगेट को अचीव करिए। हमेशा आप ये देख लीजिए अगर आपको जैसे एक हफ्ते के अंदर तीन पोस्ट डालनी है तो आप एक हफ्ते के अंदर तीन पोस्ट टाइम से देते रहिए और जो भी कंटेंट है वो यूज़फुल डालते रहे। उसके बाद आता है पेशेंस। मैं आपको बता दूं ये जो Blogging मेथड है ये रातों रात पैसे कमाने वाला मेथड नहीं है। Blogging स्लो प्रोसेस है। इसके अंदर आपको पेशेंस रखना पड़ेगा कि आपको धीरे धीरे आपको काम करना पड़ेगा और धीरे धीरे आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आएगा, तभी आप इसमें कुछ अर्निंग कर सकते हैं और तभी आप अपना करियर बना सकते हैं। तो आप इसको पहले स्टार्टिंग में पार्ट टाइम कीजिए और उसके बाद जब आप सक्सेस आप सक्सेसफुल हो जाते हैं Blogging के अंदर, आपको सक्सेस मिल जाती है, तब आप इसको अपना फुल टाइम बना सकते हैं। पर आपको स्टार्टिंग में पेशेंस रखना पड़ेगा। और उसके बाद आता है क्वालिटी कंटेंट। मैं आपको बता दूं सबसे पहले जो मेन चीज़ होती है Blogging के अंदर, हमेशा आपको फोकस करना पड़ेगा अपने कंटेंट पे। अगर आपको कंटेंट अच्छा है तभी लोग आपकी वेबसाइट पर आएंगे और उस कंटेंट को पढ़ेंगे और उसको शेयर भी करेंगे। अगर आपका जो कंटेंट है वो यूज़फुल है, लोगों को लगता है कि हाँ ये अच्छा है, कुछ इन्फॉर्मेशन जो आप दे रहे हो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तभी आपकी वेबसाइट पे लोग आएंगे और उस कंटेंट को पढ़ेंगे। और जो आपका कंटेंट है वो आई कैचिंग होना चाहिए। आई कैचिंग का मतलब ये होता है जब भी कोई अगर आपका कंटेंट देखता है तो वो उसको ऐसा लगना चाहिए कि हाँ इसको इसके अंदर क्या लिखा हुआ है या क्या ऐसी चीज़ है, तो आई कैचिंग आप बनाना चाहिए और उसको बिना पढ़े वो ना जाए, उससे बिल्कुल एक अटक जाए कि हाँ इसको पढ़ना चाहिए, इसके अंदर क्या इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, क्या इतना इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, उसको पढ़ के जाए। तो आई कैचिंग आपका कंटेंट होना चाहिए, यूज़फुल होना चाहिए, तभी आप Blogging के अंदर सक्सेस पा सकते हैं और काफ़ी अच्छा अपना करियर बना सकते हैं Blogging के अंदर। तो गाइस कुछ टॉप ब्लॉगर्स हैं, उनको बारे में आपको बता देता हूँ कौन कौन से टॉप ब्लॉगर्स हैं। तो टॉप ब्लॉगर्स की लिस्ट में सबसे पहले आता है अमित अग्रवाल, उनकी जो वेबसाइट है वो है लैबनॉल डॉट ओ आर जी। उसके बाद आता है हर्ष अग्रवाल, उनकी website shout me loud dot com. और उसके बाद आता है इमरानुद्दीन, उसकी है ऑल टेक बस डॉट कॉम। उसके बाद आता है अमित भवानी, अमित भवानी डॉट कॉम इनकी वेबसाइट है। उसके बाद आता है Pankaj Agarwal, click India dot com इनकी वेबसाइट है। और उसके बाद आता है रोहित मेवाड़ा, उनकी वेबसाइट है हिंदी मी हेल्प डॉट कॉम। तो ये टॉप ब्लॉगर्स हैं, ये महीने का काफ़ी लाखों कमाते हैं। मैं आपको बता देता हूँ काफ़ी अच्छी अर्निंग करते हैं ये टॉप ब्लॉगर्स हैं इंडिया के अंदर, और इनकी वेबसाइट भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी इनके कंटेंट जो है यूज़फुल होते हैं।
तो ये सारी चीज़ें हैं, मैंने Blogging के बारे में आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। आप Blogging में कैसे सक्सेस पा सकते हैं, Blogging कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपको मेन जो चीज़ें हैं, इन तीन चार चीज़ों पर आपको फोकस करना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा ताकि आप ये मेंटेन कर सके, तभी आप सक्सेस पा सकते हैं Blogging के अंदर। Blogging काफ़ी अच्छा करियर हो सकता है, बट आपको स्टार्टिंग में आपको टाइम देना पड़ेगा, थोड़े बहुत पैसे भी खर्च करने पड़ेंगे, तब जाके आप Blogging में अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। Blogging स्लो प्रोसेस है, मैं आपको बता दूं, अगर आप हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं या आप रातों रात पैसा कमाना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं ये मेथड आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। Blogging उन लोगों के लिए जो आप जिनके पास आप नॉलेज है किसी भी चीज़ की, किसी भी सब्जेक्ट, किसी टॉपिक के ऊपर या किसी भी फील्ड के नॉलेज रखते हैं, आ, तो उनके लिए Blogging है, वही अपनी नॉलेज शेयर कर सकते हैं कंटेंट के थ्रू लोगों को तक पहुंचाकर वेबसाइट के थ्रू। तो Blogging एक स्लो प्रोसेस है, मैं आपको बता देता हूँ। स्टार्टिंग में आप इसको पार्ट टाइम कर सकते हैं, अगर Blogging स्टार्ट करना चाहते हैं तब आपको सक्सेस मिल जाती है, आपको अच्छी खासी अर्निंग स्टार्ट हो जाती है, तब आप उसको मेन करियर बना सकते हैं। तो Blogging काफ़ी अच्छा करियर हो सकता है आजकल, क्योंकि ज़्यादातर आपने देखा होगा बहुत सारे लोग हैं डिजिटल हो रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा करियर हो सकता है Blogging आज के टाइम में। तो ये सारी चीज़ें फॉलो करके आप Blogging कर सकते हैं और Blogging ऐसे शुरू कर सकते हैं। तो फिलहाल इस video में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो LIKE कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।